Hello everyone, welcome to the Genique Education. This is Raman Jangid here, your electrical faculty. I wish कि बच्चों आप लोगों की पढ़ाई बहुत ही बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। कंसिस्टेंसी बना के रखिए, बहुत सारे नोटिफिकेशन आते रहेंगे। बट आज का जो वीडियो है वो आप लोगों के लिए SSC je से रिलेटेड है। हालांकि मैं भी जानता हूं और आप भी जानते हैं कि एग्जाम को पोस्टपोन कर दिया गया है। वो जो नोटिफिकेशन अभी आना था जनवरी में उसको आगे बढ़ा दिया गया है, नवंबर दिसंबर तक ले जाया गया, पर उससे रिलेटेड भी आगे कहानी बताऊंगा। बट ये जो वीडियो है तो रुकिए, इसीलिए मैं बोल रहा हूं रुकिए, थोड़ा सा सुनिए। ये जो वीडियो है वो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट बनने वाला है जो इस एग्जाम के लिए पहली बार अपीयर होने वाले हैं। तो बच्चों आप लोगों के लिए समय कम भी है और ज्यादा भी है, डिपेंड्स ऑन your strategy. और ये उन कैंडिडेट्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है जो इस एग्जाम के बारे में अच्छे से जानते हैं पर शायद वो नहीं जानते हैं कि भैया इस डिपार्टमेंट किस तरीके से होता है, ठीक है, क्या प्रीवियस ईयर के कट ऑफ हैं। तो हर एक छोटी सी जानकारी मैं अपने एंड से आप लोगों को शेयर करूंगा। तो छोटा सा वीडियो, बहुत सारी जानकारी, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा यदि मेरी कुछ भी बात यहाँ पे अच्छी लगे, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश करिएगा हर एक बच्चों तक। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि बहुत सारे नोटिफिकेशन आने वाले समय में आपको मिलते रहेंगे। सो, जैसा कि आप देख सकते हैं SSC JE staff selection commission, तो उससे रिलेटेड कुछ प्रीवियस एंड अपकमिंग नोटिफिकेशन से रिलेटेड जानकारी बताऊंगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, फैमिली कंटिन्यूअसली बढ़ती जा रही है, आप भी हमसे जुड़ सकते हैं। This is our Genique learning app, जहां पे आपको पेड लेक्चर्स से रिलेटेड कोर्सेज मिलते हैं। आप एक बार विजिट कर सकते हैं और आपकी सुटेबिलिटी के अकॉर्डिंग आप कोर्सेज को परचेज कर सकते हैं। This is the basic slide जो आपके दिमाग में कहीं ना कहीं रहती है। मतलब ये क्वेश्चन स्लाइड है जहां पे मैं आपको जिन जिन बच्चों से बात करते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स और एस्पिरेंट्स से हमारी जैसे बातचीत होती रहती है, तो ये कुछ क्वेश्चंस उनके दिमाग में रेज होते हैं, तो उनको मैंने समअप करके यहाँ पे लिखा है कि SSC je क्या है, डिपार्टमेंट एंड पोस्ट क्या है, पेपर का पैटर्न क्या है, और प्रीवियस ईयर की यदि हम एनालिसिस करते हैं तो उसके आधार पे हम किस इस एग्जाम को किस तरीके से देख सकते हैं। चलिए बात करते हैं एसएससी से रिलेटेड। एसएससी मतलब that is a staff selection commission, central wise vacancies निकालती है और वो आपकी यहाँ पे civil, electrical, mechanical and quality surveying and contract से रिलेटेड कुछ वैकेंसीज यहाँ पे निकालती है। ग्रुप बी का एग्जामिनेशन है, नॉन गैजेटेड पोस्ट है, पेमेंट से रिलेटेड है कि भैया पैंतीस हजार से लेकर लगभग एक लाख तक की आपको सैलरी यहाँ पे देखने को मिलती है, ठीक है। बट ये एग्जामिनेशन किस तरीके से वर्क करता है, यहाँ पे कुछ पोस्ट एंड आपको डिपार्टमेंट्स देखने को मिलेंगे सिविल, इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल से रिलेटेड। पहला जो डिपार्टमेंट बहुत इंपॉर्टेंट बनता है सेंट्रल वाटर कमीशन, ठीक है। सेकंड बनता है सीपीडब्ल्यूडी, ठीक है, जो मतलब सिविल ब्रांच के लिए बहुत ही मनचाहा क्या एक बोल सकते हो डिपार्टमेंट है, बहुत मोस्ट ऑफ the students इसी में प्रीफर करते हैं। फिर है एमईएस से रिलेटेड, मेरे बहुत सारे फैमिली में हैं जो यहाँ पे काम करते हैं, तो ठीक है, बहुत रॉयल लाइफ आपको देखने को मिलती है। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, फरक्का बैरेज प्रोजेक्ट है ना, और central water and water research station, ठीक है, then direct and quality assurance naval, and this is the NTRO that is related with the national technical research organisation. तो ये कुछ डिपार्टमेंट्स हैं। यदि आप किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी करते हैं तो डिपार्टमेंट जानना बहुत जरूरी है, तभी तो पता चलेगा ना कि यार इस एग्जामिनेशन को हम तैयारी तो कर रहे हैं, पर इसके सिलेक्शन होने के बाद कहाँ पे जाएंगे, कौन कौन सी पोस्ट मिल सकती है। तो ग्रुप बी की पोस्ट मिलेंगी इन डिपार्टमेंट्स में, ठीक है। और जब नोटिफिकेशन आएगा तो उससे रिलेटेड मैं बताऊंगा कि कौन सी आप प्रेफर कर सकते हैं, कौन सी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है एज अ ब्रांच वाइज। <clears throat> चलिए चालू करते हैं। अब ये एग्जामिनेशन होता कैसे है, इस एग्जामिनेशन की यदि हम बच्चों बात करेंगे तो तीन सत्रों में इसको लाया जाता है। पहला जो है वो स्टेज वन है, स्टेज टू है, then stage three. Stage one में ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, स्टेज टू में आपको 300 मार्क्स का रिटर्न जैसे कॉलेज में लिखते हैं ना वैसा वाला होगा, एंड then third जब इसमें क्वालिफाई हो जाओगे तो आपको क्या मिलेगा, डॉक्यूमेंटेशन वेरिफिकेशन का एक स्टेज देखने को मिलेगा। तो बात ऐसी है कि यदि स्टेज वन क्लियर करोगे तभी स्टेज टू में जा पाओगे। तो पहली बहुत जरूरी है कि स्टेज वन, तो ये वीडियो है ना पूरा स्टेज वन से रिलेटेड बहुत सारा आपको ज्ञान देगा, तो जरूर देखिए, बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी। देख सकते हैं कि यदि हम पेपर वन की बात करते हैं ऑल एंड ओवर, तो आपको देखने को मिलेगा कि भैया ये ऑनलाइन एग्जामिनेशन होता है, तीन सेक्शन में लाया जाता है। पहला ये हो गया कि जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, दुनियादारी की जो बातें मतलब करंट अफेयर से रिलेटेड, जनरल अवेयरनेस से रिलेटेड। तो इन दोनों में 50-50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और 50-50 मार्क्स के होते हैं, मतलब ऑल एंड ओवर ये जो सेक्शन है 100 मार्क्स का है और साथ ही साथ आपको यहाँ पे 100 क्वेश्चन प्रोवाइड कर रहा है, हर एक क्वेश्चन के लिए एक मार्क। फिर हम जाते हैं कि भैया हमारी ब्रांच के अकॉर्डिंग जो सब्जेक्ट्स होते हैं टेक्निकल, उससे रिलेटेड। जैसे मान लो कि इलेक्ट्रिकल के हो तो इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड मेजरमेंट हो गया तुम्हारा, आपका पावर सिस्टम हो गया, मशीन्स हो गया, ठीक है, और आपका क्या बोलते हैं बेसिक इलेक्ट्रिकल हो गया, इस तरीके के सब्जेक्ट यहाँ पे पूछे जाते हैं, तो वो बहुत ही ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल होते हैं, ठीक है। Then फिर आपको टोटल 200 मार्क्स का क्वेश्चन पूछे, 200 क्वेश्चंस होते हैं और 200 मार्क्स के आपको यहाँ पे 200 मार्क्स यहाँ पे प्रोवाइड किए जाते हैं। 200 क्वेश्चंस 200 मार्क्स, हर क्वेश्चन के लिए एक नंबर आपको दिया जाता है। इंग्लिश हिंदी में दोनों में होता है। क्वेश्चन का जो लेवल होता है ना वो बहुत ही मॉडरेट होता है। थ्योरेटिकल टाइप क्वेश्चन पे ज़्यादा इंसिस्ट किया जाता है और न्यूमेरिकल जो आते हैं वो केवल फॉर्मूला पुटिंग होते हैं। आपकी प्रिपरेशन यहाँ से आप स्टार्ट कर सकते हैं इस पेपर को समझने के बाद। Then जब आप पेपर वन क्लियर कर लेते हैं तब आपको ये पता चलता है कि अच्छा ये ऑफलाइन एग्जामिनेशन है, एक ही सेक्शन में लिया जाता है, डिस्क्रिप्टिव टाइप का होता है, दो घंटे ही दिए जाते हैं पर 300 मार्क्स का होता है, ठीक है। तो ये आपका जैसे कॉलेज में कैसे हम रिटर्न एग्जामिनेशन लिखते हैं वैसा ही है, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छा एक बोल सकते हो कि एक एग्जामिनेशन है जो आपको एक सेंट्रल वाइज पोस्ट आपको प्रोवाइड कर सकता है, है कि नहीं। तो बहुत अच्छा एग्जामिनेशन है।
ना। अब हम बात करते हैं 2022 से रिलेटेड। 2022 से रिलेटेड ये जो टेम्पटेटिव डेट्स हैं इनका ये मतलब है आने के चांसेस हैं, may be extended, may be it may came before also, depend करता है। मेरे फैमिली के मेरे uh, कुछ स्टूडेंट्स हैं, मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं जो वहाँ पे वर्क करते हैं, तो उनके उनसे जो मुझे जानकारी मिल रही है तो चांसेस ये भी बन सकते हैं कि वो पहले आ जाए। तो ठीक है, चीज़ों से जुड़े रहिए, आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो हम आप लोगों तक और भी वीडियोस लाते रहेंगे नोटिफिकेशन के लिए। तो नवंबर में आने के चांसेस हैं, बट मे बी कि वो पहले भी आ जाए। तो आपके पास यदि जैन से देखते हो, जनवरी से लेके आपको नवंबर तक अच्छा खासा एक पीरियड मिल जाता है जिसमें आप अपनी प्रिपरेशन को बहुत ही अच्छे तरीके से प्लान कर सकते हैं, है ना। यदि आप इसको पहली अटेम्प्ट में ही फोड़ना चाहते हो, इसके लिए मैं बात कर रहा हूं। अब चलते हैं हम कुछ प्रीवियस एनालिसिस की तरफ। प्रीवियस एनालिसिस की यदि हम बात करते हैं तो बच्चों, हमको पहले मैं लेके चलता हूं 2018-19 का, 18 में नोटिफिकेशन आया, 19 में इसका रिजल्ट आया, उससे रिलेटेड है। तो आप देख सकते हो यार इसका कट ऑफ तो यार पेपर तो 200 का था, पर इसमें है ना जनरल का एक सौ बावन, ओबीसी का एक सौ उनचास, ईडब्ल्यूएस 147, इस तरीके से ये आप कैटेगरीज वाइज देख सकते हैं कट ऑफ है। कट ऑफ बहुत ही ज्यादा हाई जा रहा है। 2012 से 17 की बात करते हैं ना, तो उसमें यार 110, 115, 125, 130 इसी के अकॉर्डिंग ही रहता था, बट ये एकदम से बूम हो रहा है क्योंकि पहली बात तो क्वेश्चन में कोई कमी नहीं है, लेवल में कोई कमी नहीं है, बट बच्चों का लेवल बढ़ता जा रहा है, ठीक है। तो कंपटीशन हार्ड हो रहा है, आपको प्रिपरेशन भी उसी अकॉर्डिंग करनी है यदि इसको फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करना चाहते हो, ठीक है। टारगेट फर्स्ट अटेम्प्ट ही रहना चाहिए, बार बार का नहीं। Then we will move for the 2019 and 20। यहां पे आप देखोगे तो जनरल एंड अनरिजर्व के अकॉर्डिंग आपको 157, ठीक है, 153, इस तरीके से आपको क्या मिलती है यहाँ पे कट ऑफ्स मिल सकते हैं। तो आप समझ रहे हो कट ऑफ फिर बढ़ गया 157, मतलब यार 160 के आसपास आपको इस एग्जामिनेशन का कट ऑफ देखने को मिल रहा है। सेंट्रल वाइज एग्जामिनेशन हो रहा है, कट ऑफ इतना सारा जा रहा है, तो आप समझ सकते हैं मेहनत बहुत लगेगी। तो समय आपके पास कम भी है, समय आपके पास ज़्यादा भी है, depends on your strategy, plan wisely और अच्छे से कर सकें। सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो सेल्फ स्टडी, ठीक है, कोचिंग का सहारा ले रहे हो तो जो भी करें, पर समय रहते हुए उसको प्लान करके अच्छे से क्लियर सब्जेक्ट पूरा स, मतलब सजो लें, सो that आपको आगे आने वाले समय में दिक्कत ना आए। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे 2020 जो अभी रिसेंटली हुआ था, इसमें जो कट ऑफ गया था जनरल का 141, थोड़ा कम हुआ, फिर 131, ठीक है, आ, इसका वीकर सेक्शन का ओबीसी का 137। लगभग आप देख सकते हैं कि ये सब आपको देखने को मिले यहाँ पे, बट ये वेरिएशन आपको देखने को मिल रहा है 140 से लेके 157 तक। तो कुछ भी हो सकता है बच्चों, कुछ भी हो सकता है इसके बीच में। प्रिपरेशन आपको बहुत अप रखना पड़ेगा। इस बार वैकेंसीज नहीं, मतलब जो आनी थी वो शिफ्ट हो जाएंगी आपके दो हज़ार जो बाईस तेईस का है उसके लिए शिफ्ट हो जाएंगे। आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे वैकेंसीज थोड़ी बढ़ के आएंगी, कंपटीशन बढ़ के आएगा, तो ये समझना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट हम चलते हैं कि कट ऑफ कैसे डिसाइड किया, तो बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है कि भैया कितने कैंडिडेट्स अपीयर हुए, ठीक है, और कौन-कौन से कैटेगरीज हैं यहाँ पे, मार्किंग स्कीम क्या उन्होंने प्रोवाइड की, डिफिकल्टी लेवल क्या है। डिफरेंट यदि मल्टीपल शिफ्ट्स में हो रहा है तो उसके नॉर्मलाइजेशन मार्किंग स्कीम प्रोवाइड की जाती है, उसके आधार पे भी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज क्या होने वाली है और साथ ही साथ प्रीवियस जो ट्रेंडिंग चल रहा था कट ऑफ का वो क्या है। तो ये सब ऑल एंड ओवर पूरा डिसाइड किया जाता है। मैं बस आपको यही कहूँगा, यदि आप अभी जो वीडियो देख रहे हैं मेरा, जनवरी में ये वीडियो आया गया आया है, आपको नवंबर तक आपको कुछ ना कुछ इससे रिलेटेड मिल ही जाएगा। हो सकता है कि पहले आ जाए। अप्रोक्सीमेटली आपके पास 10 मंथ्स का एक टाइम है जिसमें आपको टेक्निकल भी प्रिपेयर करना है, नॉन टेक्निकल भी। तो जो ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो पहली बार अपीयर हो रहे हैं उनके लिए समय, ठीक है, यूटिलाइज करना बहुत ज़रूरी है। कॉलेज का भी ध्यान देना पड़ेगा, इसका भी ध्यान देना पड़ेगा। तो आपको रणनीति इतनी प्रॉपर रखनी है सो that इसको फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर रखें। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो जरूर शेयर करिएगा, जरूर लाइक करिएगा और कमेंट्स के थ्रू जरूर अपना प्यार बरसाने की कोशिश करिएगा इस वीडियो को, ठीक है। और कुछ भी और इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं तो यार हमसे है ना कमेंट के थ्रू इंटरेक्ट करिए। मैं आपको टेलीग्राम पे भी मैं मिल जाऊंगा, जेनिक आरजे सर के नाम से मैं आपके पास अवेलेबल हो जाऊंगा और आप मुझसे कोई भी चीज़ अपनी शेयर कर सकते हैं। हमारी फैमिली से जुड़ने के लिए ये हमारा लर्निंग ऐप है, कमेंट सेक्शन में आपको, ठीक है, इसकी लिंक मिल जाएगी। कमेंट सेक्शन में साथ ही साथ आपको लर्निंग ऐप की भी लिंक मिल जाएगी। आप हमारे पेड कोर्सेज से इंटरेक्ट कर सकते हैं, ये अपना जो एक कीमती समय है जो 10 महीने का, उसको यूजफुल बना सकते हैं, ओके, हम हमसे जुड़ के। सो, हमारी family day by day grow हो रही है and we are very happy for that. And आप भी हमसे जुड़ सकते हैं, अपने प्रिपरेशन को स्ट्रांग बना सकते हैं। So thank you so much, wish you all the very best for your upcoming examination. ऐसे बहुत सारे इन्फॉर्मेशन वीडियो चाहिए आप लोगों को, तो हमसे हमसे इंटरेक्ट होते रहिए। कमेंट सेक्शन पे जरूर बताइए कि और भी कौन सी चीज़ें आपको जाननी है हाँ, इन एग्जामिनेशन को लेके। Thank you so much, लगे रहिए, पढ़ते रहिए।